हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? Investingwithhardeep में मैं आपका फिर से स्वागत करता हूं एक नई वीडियो और एक नए अपडेट में। अगर आपने चैनल पे पहली बार विजिट की है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जितनी भी वीडियोज मैं अपलोड करूं आप लोगों तक नोटिफिकेशन जो है वो सबसे पहले पहुंच जाए। और अगर आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं स्टॉक से रिलेटेड और ट्रेडिंग से रिलेटेड अपडेट्स के लिए तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बात करेंगे इरेडा यानी कि Indian renewable energy development agency की चार दशमलव नौ आठ परसेंट यानी कि पांच परसेंट का लोअर सर्किट मार्केट ओपनिंग के टाइम ही लगा, क्योंकि स्टॉक जब से आईपीओ अगर आप लोगों ने देखा हो लिस्ट हुआ था साठ रुपए के आसपास, वहां से लेके लगातार स्टॉक भागा है, वो 200 प्लस तक जाकर स्टॉक ने अब जाके करेक्शन दिखाई है। करेक्शन जो ऊपरी स्तर पे जिन्होंने खरीदा है उनके लिए थोड़ा सा निराशाजनक ये माहौल रहेगा, क्योंकि स्टॉक में अब उनको अपने पोर्टफोलियो में लगातार लॉस ही देखने को मिलेगा। और स्टॉक में सपोर्ट लेवल्स क्या है उनकी भी बात करेंगे। हालांकि मार्केट सेंटिमेंट्स नेगेटिव है तो इसलिए स्टॉक में करेक्शन भी आई है और निचले स्तर से जो ऊपर लेकर आए हैं स्टॉक को वो प्रॉफिट बुकिंग भी करेंगे। वो एक नॉर्मल कंडीशन है, हमेशा मार्केट में चीज होती है, क्योंकि लगातार ऐसा नहीं हो सकता कि आप जब बाई करें तब से भागना ही स्टार्ट कर दो स्टॉक, ऐसा नहीं होता है। आज के दिन में एक सौ सत्तर रुपए के आसपास क्लोजिंग है, पांच दिन में बीस परसेंट की करेक्शन हुई, हालांकि एक महीने में चालीस परसेंट के हैं और मैक्सिमम रिटर्न्स देखें तो अभी भी एक सौ चौरासी परसेंट के रिटर्न्स बरकरार है। यानी कि जिनको आईपीओ लिस्टिंग के अंदर भी मौका नहीं मिला था वो मार्केट में लिस्ट होने के बाद ओपन मार्केट के अंदर भी बाई जिन्होंने किया है उसको अभी भी एक सौ चौरासी परसेंट के आसपास के रिटर्न्स IREDA बनाकर दे चुका है। और फेज जो है आने वाले समय जो है वो कहीं ना कहीं रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर का इस तरीके से अब ब्राइट है कि आने वाले समय में इन स्टॉक्स के अंदर काफी अच्छी रैली देखने को मिलेगी और जितनी करेक्शन होगी उतना अच्छा मौका इन लोगों, अ, जो है स्टॉक्स का लोगों को मिलेगा बाई करके होल्ड करने के लिए। अपडेट की बात करें तो देखिए IREDA Share अपडेट में बात करें तो Multibagger stock में प्रॉफिट बुकिंग लगातार जारी है और तीन दिनों से स्टॉक में जो है लगातार लोअर सर्किट लग रहे हैं और ऐसे में, अ, दो सौ पंद्रह रुपए के आसपास के जो है लेवल्स छुए थे स्टॉक ने, ऑलमोस्ट फिफ्टी सिक्स परसेंट के आसपास का जो है प्रीमियम गेन भी देखने को मिला था। और ऐसे में एक्सपर्ट की राय क्या है वो भी जान लेते हैं। देखिए एक्सपर्ट का मानना है कि ऐसे निवेशक जो मौजूदा लेवल पर स्टॉक में एंट्री करने की योजना बना रहे हैं उन्हें सतर्क रहना चाहिए। उन्होंने तर्क दिया है कि स्टॉक बहुत ऊपर और बहुत तेजी से बढ़ा है, सपोर्ट के लिए जो है स्टॉक में ऑलमोस्ट एक सौ पैंसठ से एक सौ सत्तर रुपए के जोन के आसपास दिख रहा है, वहीं रेजिस्टेंस दो सौ पैंतीस से दो सौ पैंतालीस रुपए के लेवल पर है। मार्केट एक्सपर्ट रवि सिंह ने कहा कि डेली चार्ट पर स्टॉक जो है कमजोर काफी दिखाई दे रहा है। उन्होंने कहा कि रेजिस्टेंस जो है वो दो सौ रुपए पर है और ट्रिप, टिप्स टू ट्रेड्स के आर रामचंद्र ने कहा कि शेयर की कीमत जो है वो दो सौ रुपए के करीब रेजिस्टेंस के साथ डेली चार्ट पर बेरिश और ओवरबोट दिखती है। तो ऐसे में वन फिफ्टी के लेवल्स के आसपास जो है स्टॉक मेरे हिसाब से जाता हुआ नजर आ सकता है और वन फिफ्टी के लेवल के आसपास जाएगा तो नेक्स्ट सपोर्ट जो बनेगा वन ट्वेंटी का, और यहाँ पे जो है करेक्शन के साथ साथ आप लोगों को बाइंग करने की अच्छी अपॉर्चुनिटी जो है IREDA के अंदर देखने को मिलेगी। दूसरे अपडेट की बात करें तो इंडियन रिन्यूएबल एनर्जी को जो है एक और जो है यहाँ पे अप्रूवल मिला है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से to set up a wholly owned subsidiary in the international financial services centre.
Situated in Gift City in Gujarat, this is to inform that company has received no objection letter dated February 8, 2024 from the Reserve Bank of India for setting up of a wholly owned subsidiary in International Financial Services Center situated in Gift City, Gujarat. The company said in a communication to the stock exchanges. तो दोनों ही चीजें यहाँ पे IREDA के लिए पॉजिटिव हैं, तो खरीदारी जिन्होंने की है निचले स्तर से होल्ड करिए, काफी अच्छे रिटर्न्स बनाकर दे सकता है। शॉर्ट टर्म वाले जो एक यूजुअली जो है प्रॉफिट बुकिंग करते हैं, वही चीज इस टाइम आप लोगों को IREDA के अंदर देखने को मिल रही है। क्वार्टर थ्री जो है काफी पॉजिटिव रहा था, पैंतालीस हजार आठ सौ तिरपन करोड़ का मार्केट कैप है, return on equity, return on capital भी अच्छे हैं और ऊपरी स्तर से स्टॉक 20% की करेक्शन में अवेलेबल है। 50 डेज मूविंग एवरेज से स्टॉक अभी भी ऊपर है, 135 के आसपास जो है स्टॉक का हमें 50 डेज मूविंग एवरेज देखने को मिल रहा है और स्टॉक की क्लोजिंग जो है वो 170 के आसपास है। क्वार्टर थ्री काफी अच्छा रहा था, प्रॉफिट बुकिंग हो रही है तो स्टॉक में एक अच्छी अपॉर्चुनिटी बनेगी बाई करके होल्ड करने की। पचास हजार करोड़ के आसपास के टोटल एसेट्स है कंपनी के पास और शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो दिसंबर क्वार्टर के हिसाब से 75% स्टेक प्रमोटर्स के पास है, 1.88 F I, 4.37 D I और पब्लिक के पास 18.75% है। तो करेक्शन है, लोअर सर्किट लग रहे हैं तो पैनिक करने की कोई बात नहीं है। मार्केट करेक्ट कर रहा है अपने आप को और एक अच्छी अपॉर्चुनिटी दे रहा है जो स्टॉक को बाई नहीं कर पाए थे लॉन्ग टर्म तक होल्ड करने के लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी होती है। मार्केट जब अपने आप को करेक्ट करती है हमेशा अच्छे शेयर्स को बाई करके आप लोगों को होल्ड कर लेना चाहिए।